नमस्कार दोस्तों, Madhya Pradesh national health mission MP NHM की ऑफिशियल वेबसाइट है। आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, दो अलग अलग नोटिस वेबसाइट पे आ चुके हैं रिगार्डिंग जो वैकेंसीज निकाली गई थी मध्य प्रदेश एनएचएम द्वारा स्टाफ नर्सेज, लैब टेक्नीशियंस और ANM की पोस्ट के लिए। दो जो नोटिस यहाँ पे जो आए हैं, सूचना के तौर पे इंफॉर्मेशन आप सभी लोग कहाँ पे दी जा रही है, रीड कर सकते हैं आप सभी लोग। यहाँ पे लिखा हुआ है revised information letter for ANM और इसी के दोस्तों देखिए नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है revised information letter for staff nurse. तो दो अलग अलग नोटिस यहाँ पे रहेंगे और दोनों नोटिस को मैं आपको यहाँ पे रीड करके बताने वाला हूँ। कुछ ना कुछ जानकारी यहाँ पे देखिए रिवाइज्ड यहाँ पे की गई है, संशोधित यहाँ पे की गई है। तो कौन सी जानकारी यहाँ पे संशोधन करके आपको यहाँ पे बताई जा रही है, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे इस वीडियो में मिल जाएगी। तो बिल्कुल यहाँ पे समय व्यर्थ नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ जाते हैं अपने पहले नोटिस की ओर। तो सबसे पहले जो नोटिस यहाँ पे जो आया है STAFF NURSE का, इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं और कुछ इस तरीके से ये आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे नज़र आएगा। दोस्तों नोटिस हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है और देख सकते हैं राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश कहने वाली बात है, एनएचएम मध्य प्रदेश द्वारा ये जो जानकारी है संशोधित सूचना के तौर पे आपको लेटर के तौर पे आप सभी लोग को यहाँ पे दी जा रही है। 4 मार्च 2021 को ये जानकारी एनएचएम मध्य प्रदेश की ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको दे दी गई। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें, पहले पैराग्राफ में इंफॉर्मेशन दी जा रही है। संविदा के आधार पे STAFF NURSE के रिक्त पदों की पूर्ति हेतु सैम्स लिमिटेड से ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की जो अंतिम तिथि थी 15 जनवरी 2021 निर्धारित की गई थी। तो आप सभी लोग को बताया जा रहा है संविदा के आधार पे STAFF NURSE की वैकेंसी थी और सैम्स का जो पोर्टल है, सैम्स का जो ऑनलाइन पोर्टल है, इसके माध्यम से आप लोगों ने यहाँ पे आवेदन किया था और इसकी जो लास्ट डेट थी आवेदन करने की 15 जनवरी 2021 यहाँ पे निर्धारित की गई थी। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए अगला जो पैराग्राफ है आप सभी लोग को बताया जा रहा है लास्ट डेट को यहाँ पे एक्सटेंड यहाँ पे कर दिया गया है। लिखा हुआ है उपरोक्त सूचना पत्र के माध्यम से संविदा STAFF NURSE के सैम्स लिमिटेड से ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि पुनरीक्षित करते हुए दिनांक 20 मार्च 2021 निर्धारित की जाती है। तो 15 जनवरी 2021 इसके यहाँ पे लास्ट डेट थी। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए सैम्स का जो पोर्टल है जिसके माध्यम से आप लोग आवेदन करते हैं, अप्लाई करते हैं, और अब आपको यहाँ पे बताया जा रहा है 20 मार्च 2021 इसकी यहाँ पे लास्ट डेट यहाँ पे कर दी गई है। ऐसा दोस्तों यहाँ पे देखिए क्यों किया है, इसकी जानकारी अगले पैराग्राफ में आपको यहाँ पे दी जा रही है। लिखा हुआ है उम्मीदवारों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रस्तुत करने के उपरांत आवेदन पत्र के साथ त्रुटिवश अभिलेख संकलन नहीं किए गए हैं तो ऐसे उम्मीदवार पुनः सैम्स लिमिटेड की वेबसाइट पर अपलोड कराएं।
जिसकी तिथि विज्ञापन जारी होने की दिनांक से सात दिनों के भीतर आवेदन पूर्ण करना अनिवार्य होगा। तो दोस्तों देखिए, आप सभी लोग को बोला जा रहा है, जितने भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे आवेदन पत्र प्रस्तुत किया था, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों ने यहाँ पे फिल किया था, तो देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के दौरान जो है आपके त्रुटिवश जो है गलती से अभिलेख अपलोड जो है यहाँ पे नहीं हो पाए, तो जो भी आपके यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स थे वो यहाँ पे अपलोड यहाँ पे नहीं हो पाए। और तो ऐसे जो उम्मीदवार थे जिन लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया था, आपको पुनः सैम्स का जो पोर्टल है, ये वेबसाइट है, इस पर आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा और सात दिनों के भीतर जो है आवेदन पूर्ण करना आपको यहाँ पे अनिवार्य होगा। तो ये जानकारी मैंने आपको यहाँ पे दी। अब दोस्तों देखिए, अगली जो इन्फॉर्मेशन है उन कैंडिडेट्स के लिए जिन लोगों ने अभी तक अप्लाई किया ही नहीं, तो आप सभी लोग को एक और मौका आपको यहाँ पे दिया जा रहा है, आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लिखा हुआ है, ऐसे आवेदक जो पूर्व में आवेदन पत्र ऑनलाइन प्रस्तुत नहीं कर सके हैं, वे भी अपना आवेदन दिनांक 20 मार्च 2021 तक ऑनलाइन प्रस्तुत करेंगे, शेष शर्तें यथावत रहेंगी। तो दोस्तों देखिए, जितने भी कैंडिडेट्स ने अभी तक आवेदन नहीं किया था और आप लोगों ने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ही नहीं कराया था, तो आप सभी लोग को एक और मौका यहाँ पे दिया जा रहा है। 20 मार्च 2021 तक आप लोग यहाँ पे फ्रेश आप लोग यहाँ पे आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं, अगर आप लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया। तो दोस्तों आप सभी लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे, ये जो इन्फॉर्मेशन है अभी एमपी ऑनलाइन की, यहाँ पे देखिए वेबसाइट पे, यहाँ पे सॉरी देखिए MP NHM की वेबसाइट पे यहाँ पे जानकारी आई है। अभी ये जो इन्फॉर्मेशन है सैम्स के पोर्टल पे भी आएगी और सैम्स के पोर्टल पे जैसी इन्फॉर्मेशन आएगी तभी आप लोग जो है अपना यहाँ पे करेक्शन आप लोग यहाँ पे कराएंगे, आप लोग अपने डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करेंगे और जितने भी कैंडिडेट्स ने अभी तक आवेदन नहीं किया है तो वो कैंडिडेट्स भी यहाँ पे आवेदन कर सकेंगे। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने दूसरे नोटिस की ओर। दोस्तों वापस से हम लोग यहाँ पे वेबसाइट की ओर आ चुके हैं। अब देखिए ANM का भी यहाँ पे नोटिस आ चुका है, इसको भी यहाँ पे ओपन यहाँ पे कर लेते हैं। दोस्तों हमने यहाँ पे नोटिस ओपन कर लिया है और ये भी देखिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश NHM मध्य प्रदेश द्वारा ये जो जानकारी है सूचना के तौर पे आपको लेटर के फॉर्म में इंफॉर्मेशन दी जा रही है। 4 मार्च 2021 को ये जानकारी MP NHM की ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको यहाँ पे दे दी गई। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, संविदा के आधार पे महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM की पोस्ट यहाँ पे थी और आप लोगों ने ऑनलाइन अप्लाई किया था। सैम्स का जो पोर्टल है इसके माध्यम से आप लोगों ने ऑनलाइन आवेदन किया था और आवेदन पत्र भरने की जो लास्ट डेट थी 25 जनवरी 2021 थी। अब दोस्तों देखिए अगले इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी जा रही है, ये जो लास्ट डेट थी 25 जनवरी 2021 इसको यहाँ पे बढ़ाया जा रहा है और लिखा हुआ है उपरोक्त सूचना पत्र के माध्यम से संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM के सैम्स लिमिटेड से ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि पुनरीक्षित करते हुए 20 मार्च 2021 यहाँ पे निर्धारित यहाँ पे की जाती है। तो 25 जनवरी 2021 इसके यहाँ पे अंतिम तिथि थी, इसको यहाँ पे पुनरीक्षित किया जा रहा है, इसको यहाँ पे एक्सटेंड यहाँ पे किया जा रहा है और अब जो लास्ट डेट है 20 मार्च 2021 यहाँ पे रहेगी। और दोस्तों यहाँ पे देखिए ऐसा यहाँ पे क्यों किया गया है, लिखा हुआ है आप लोगों ने ऑनलाइन आवेदन करते समय त्रुटिवश आप लोगों ने अपने अभिलेख जो भी आपके यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स थे संकलन नहीं किए, अपलोड यहाँ पे नहीं किए, तो ऐसे जो कैंडिडेट यहाँ पे दोबारा अपना यहाँ पे अप्लाई यहाँ पे करेंगे और आप लोग अपने यहाँ पे करेक्शन करेंगे। जो भी इन्फॉर्मेशन है ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करानी है। और दोस्तों देखिए विज्ञापन जारी होने के सात दिनों के भीतर जो है आपको आवेदन पूर्ण यहाँ पे करना होगा। और जितने भी कैंडिडेट्स ने अभी तक अप्लाई नहीं किया है, बिल्कुल भी अप्लाई नहीं किया है, तो आप सभी लोग को एक और मौका आपका यहाँ पर दिया जा रहा है। 20 मार्च 2021 तक जो है आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं और फ्रेश कैंडिडेट जितने भी हैं आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। 20 मार्च 2021 इसके यहाँ पे लास्ट डेट रहेगी। बाकी की जितनी भी शर्तें हैं शेष यहाँ पे यथावत वैसी की वैसी यहाँ पे रहने वाली है। तो बिल्कुल समझ चुके होंगे स्टाफ नर्सेज और ANM की पोस्ट के लिए फॉर्म दोबारा से यहाँ पे ओपन हो चुका है और आप सभी लोग जो है अपना यहाँ पे करेक्शन कराएंगे। और जितने भी कैंडिडेट्स ने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आप सभी लोग यहाँ पे अप्लाई भी कर सकते हैं। और ये जो इन्फॉर्मेशन है अभी सैम्स की जानकारी यहाँ पे आएगी, ये वेबसाइट पे जानकारी उपलब्ध यहाँ पे करा दी जाएगी और जैसी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको यहाँ पे अपडेट प्रोवाइड करा दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एक छोटी सी जानकारी और यहाँ पे कवर कर लेते हैं, क्या एग्ज़ाम की डेट यहाँ पे बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगी। तो दोस्तों देखिए जाहिर सी बात है आप सभी लोगों का जो एग्ज़ाम था आपको यहाँ पे बताया जा रहा था 24 तारीख को था या फिर देखिए 25 तारीख को था या फिर देखिए 26 तारीख को था। और आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं 20 मार्च 2021 इसकी यहाँ पे लास्ट डेट यहाँ पे हो चुकी है, चाहे स्टाफ नर्स की पोस्ट हो चाहे देखिए ANM की पोस्ट हो। तो दोस्तों देखिए पॉसिबल यहाँ पे नहीं है कि ये एग्ज़ाम यहाँ पे इतने दिनों में यहाँ पे हो जाए और जाहिर सी बात है आगे डेट यहाँ पे एक्सटेंड ज़रूर होगी और आपका जो भी यहाँ पे एग्ज़ाम है आगे यहाँ पे इसको यहाँ पे बढ़ा दिया जाएगा। जो भी जानकारी है ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको यहाँ पे दी जाएगी और जैसी जानकारी आएगी मैं आपको अपडेट प्रोवाइड करा दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एक और इन्फॉर्मेशन है, अगर आप सभी लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया है जो अभी हाल ही में वैकेंसीज निकाली गई हैं MP NHM staff nurse की पोस्ट के लिए और MP NHM CHO की भर्ती के लिए, तो आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ अगर आप लोग यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं तो देखिए एक हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की PDF फाइल मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दी है, आप लोग इसको यहाँ पे परचेस कर लें। दोनों PDF फाइल देखिए अलग-अलग यहाँ पे रहेंगी और दोनों PDF फाइल चाहे देखिए स्टाफ नर्स की पोस्ट हो तो इसमें आपको MP NHM staff nurse के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे 2019 और 2020 के। और ऐसे ही देखिए MP NHM जो CHO की भर्ती हुई थी इसमें भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दिए हैं 2019 और 2020 के। तो दोनों अलग-अलग PDF फाइल हैं, दोनों का अमाउंट भी यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पर रहेगा। ये देखिए हंड्रेड रुपीज़ की है और ये फाइल भी यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ की यहाँ पे रहने वाली है। और आप सब लोग यहाँ पे इनको यहाँ पे परचेज़ कर लें। और परचेज़ करने के लिए क्या करना होगा, इसी वीडियो के नीचे जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप लोग यहाँ पे लिंक ले लें और लिंक के माध्यम से आप लोग यहाँ पे परचेस करके इनको डाउनलोड कर लें और अभी से तैयारी शुरू कर दें और काफ़ी अच्छा समय आपका पे मिल गया है, आपके यहाँ पे प्रिपरेशन यहाँ पे हो जाएगी। दोस्तों अगर आप लोग लिंक के माध्यम से डाउनलोड नहीं कर पा रहे या फिर परचेस यहाँ पे नहीं कर पा रहे तो चैनल का व्हाट्सएप नंबर मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ, seven four one double five four three six five nine. ये चैनल का हमारा व्हाट्सएप नंबर है। कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है और सी एच ओ की और M P N H M staff nurse की पीडीएफ चाहते हैं तो इस पर आप लोग हमसे यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। आपको यहाँ पे मैं उपलब्ध यहाँ पे करा दूंगा। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा जरूर बताएं। लाइक करें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। और दोस्तों देखिए, जैसी इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पे आ जाएगी मैं आपको यहाँ पे अपडेट प्रोवाइड कराऊंगा, इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। कोई भी जानकारी जो आगे आने वाली है वेबसाइट पे, इन्फॉर्मेशन छूटना नहीं चाहिए। अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब कर रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें और M P N H M staff nurses, A N M और लैब टेक्नीशियन की भर्ती से जुड़ी हुई हर एक अपडेट्स की जानकारी इसी तरीके से सबसे पहले और सबसे तेज पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.